ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। मुस्लिम समाज की पस्ती आज के माशरे की सच्चाई है। वैसे तो जस्टिस सच्चर ने पहले ही मुस्लिम समाज को दलित पिछड़े समाज से भी पस्त होने की बात कही थी और मुस्लिम समाज के लिए रिजर्वेशन की भी मांग की थी। लिहाजा इस देश के मुसलमानों को बहुत कुछ मिलना था, पर आज भी किस कदर अछूते बने हुए हैं सभी जानते हैं। सवाल यह उठता है कि इसके लिए किसे जिम्मेदार ठहराया जाए। वक्त तो काफी निकल चुका है, बहुत कुछ गंवा चुके हैं। सियासी रहनुमाओं की गलती है या दीनी रहनुमाओं की गलती है, इस पर अक्सर बहस मुबाहसे मशवरे भी देखे जाते हैं। जख्म बहुत हैं पर मरहम नजर नहीं आता। अगर सियासी रहनुमाओं की बात करें तो मुस्लिम समाज के अक्सर कहिए या तकरीबन सभी कायद मुफाद परस्त ही निकले। कांग्रेस पार्टी को हमने आँख मूंद कर वोट किया, सिर्फ कांग्रेस ही नहीं बल्कि दिगर पार्टियों को सिर्फ सेक्युलरिज्म की बुनियाद पर मुसलमानों ने वोट किया। हमें आदत पड़ी हुई थी कि अगर कांग्रेस या दिगर पार्टी को वोट करेंगे तो हमारा भला होगा। यह और बात है कि सियासी रहनुमाओं ने अवाम में कुछ पैसे बांटने की भी आदत डाली, लिहाजा बहुत कुछ गंवा कर दो चार सिक्कों पर इत्मीनान करने लगे। जाहिर है आज़ादी के बाद अगर किसी समाज ने सेक्युलरिज्म के साथ इंसाफ किया है तो वो सिर्फ मुस्लिम समाज है। पहले से मुस्लिम माशरे ने संविधान की हिफाजत के लिए जद्दोजहद फरमाई। आज अगर हम कांग्रेस पार्टी ने मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक के तौर पर इस्तेमाल करने की बात करते हैं तो इसके लिए आवाम भी जिम्मेदार है कहीं। तो अगर हम मुस्लिम कायद को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं तो बाबरी मस्जिद की शहादत के वक्त भी यकीनन हुकूमत कांग्रेस की थी, सैकड़ों फसादात हुए, हजारों लोग मारे गए। कितने मुस्लिम रहनुमा ने उस वक्त एक होकर आवाज उठाई थी या फिर इस्तीफा दिया था। कहने का मतलब यह है कि सियासी रहनुमाओं ने हमेशा अकलियती समाज की दिशाभूल की। दूसरा, दीनी जमातों ने भी कुछ कम कसर नहीं छोड़ी। आज भी इतना कुछ गंवा चुके हैं पर जमात मसलक का तास्सुब अब भी नहीं गया है। तकरीबन मुस्लिम माशरा इनफरादी तौर पर तो मरना चाहता है मगर इज्तिमाई तौर पर लड़ना नहीं चाहता, और यही सच्चाई है। मसलक के इख्तलाफात ने हमें पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। दीनी रहनुमाओं का तबका भी आज पस्ती को जिम्मेदार ठहराया जाए तो गलत न होगा। अक्सर आज भी शख्सियत परस्ती दायरे में कैद है। मौला, मेरा मौलाना, मेरी किताब, हमारी जमात का तसव्वुर इस्लामी भाईचारे को खत्म कर रहा है, लेकिन इसकी किसी को परवाह नहीं।
बड़ी वजह यह कह सकते हैं, आज भी एक दूसरे को हम सलाम भी करना मुनासिब नहीं समझते। बड़े अपने आप को दीनी रहनुमा समझने वाले ये हिदायत छिपते छिपाते अपने चेलों को, अपने हिमायतों को देते रहते हैं। दीनी रहनुमा इस तरह की बातें करते रहते हैं। जो मिंबर पर खड़े होकर इत्तेहाद की बात करता है, वही इख्तलाफात की भी बात करते रहता है। मस्जिदों से हमने माशरे की इसलाह नहीं की, ये भी एक सच्चाई है। आज भी मिंबर रसूल पर जुमा के दिन हालात हाजरा पर बयानात नहीं किए जाते और इसकी हकीकत भी उतनी ही सच है कि बेचारे इमामों को मौजूदा हालात की मालूमात ही नहीं रहती, क्योंकि इनकी जिंदगी भी महदूद दायरे में चलती रहती है। आरएसएस क्या है, बजरंग दल क्या है, वीएचपी मौजूदा हालात में क्या काम को अंजाम दे रही है बेलगाम शहर में, इन फिरका परस्त तंजीमों के जिम्मेदार कौन है, भाजपा का असल मकसद क्या है, तालीमी किताबों में कैसे तारीख को बदल दिया जा रहा है, टीपू सुल्तान को क्यों देशद्रोही ठहराया जा रहा है, गोडसे क्यों देशभक्त बनता जा रहा है, प्रज्ञा सिंह ठाकुर कौन थी, मालेगांव धमाकों के जरिए मुसलमानों को क्यों निशाना बनाया गया, क्यों इस संविधान को बदलने की साजिशें हो रही, जैसे सैकड़ों सवालात के किसी भी सवाल का जवाब मस्जिद के तकरीबन इमामों के पास नहीं रहते, क्योंकि इन्हें इस मामला से जमाने से कुछ लेना देना नहीं रहता और ना ही इसे वो लोग जरूरी समझते हैं। होना तो यह चाहिए था कि कुरान हदीस की रोशनी में मौजूदा हालात को बयान करते, क्योंकि हर दौर में फिरौन अबू जहल शक्ल बदल कर आते रहे, पर हमने माशरे में खालिद बिन वलीद को पैदा करना मुनासिब नहीं समझा। आज का बुज़दिल माशरा टीपू सुल्तान को घर में पैदा करना नहीं चाहता, बल्कि किसी और के घर में पैदा होकर इनकलाब की तवक्को करता रहता है। सियासी और दीनी रहनुमा की कोताही ने आज आने वाली नस्ल पर ही सवालिया निशान खड़ा कर दिया है। बुज़दिली, दुनिया परस्ती, झूठ, फरेब, धोखा माशरे में इस कदर फैला हुआ है कि इबादतें महज एक रस्म बन चुकी हैं। अक्सर और बेशतर मुसलमानों को अपनी जिंदगी का मौकूफ ही मालूम नहीं है, हमें क्यों पैदा किया गया, हम क्यों पैदा हुए, हमारा मकसद क्या है। हम इतने टुकड़ों में बटे हुए हैं कि बिखरे हुए समाज को जोड़ने के लिए शायद एक अरसा लग सकता है। एक दूसरे पर भरोसा करना हमने छोड़ दिया है। रिश्तेदारी तो हमने कभी की खत्म कर ली है। जिंदगी, अपना घर, बीवी, बंगला, पैसा, यही हमारा मकसद हमें बना लिया है। अल्लामा इकबाल ने कहा, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। खैर, जिस कदर एक एक दिन करके तेजी से हम आजमाइश की तरफ बढ़ रहे हैं, इसका इल्म शायद हम सभी को नहीं है। आज भी कोई सियासी पार्टी झोली में कुछ डालता है कि इस पर नजर रखे हुए। भाजपा का मुस्लिम मुखालिफ मौकूफ बहुत कुछ बयान करता है, बेबाक बेखौफ मुसलमानों के खिलाफ कुछ भी बयानात देना तो आम बात बनी हुई है। वक्त बहुत कम है, जरूरत है तमाम इख्तलाफात को पसे पुश्त डालकर इत्तेहाद के परचम को लहराने की कोशिश करें। यकीनन आरएसएस अपना काम कर रही है, संघी विचारधारा की जीत हो रही है, संविधान को बदलने की कोशिश की जा रही है, लिहाजा संविधान को बचाने की कोशिश करें। आज भी माहौल मुकम्मल तौर पर एक तरफा नहीं हुआ है। दलित, ओबीसी, पिछड़े तबकात को साथ लेकर गंगा जमुनी तहजीब को मजबूत बनाने की कोशिश करें। नई नई तरकीबों के जरिए मुस्लिम मुखालिफ माहौल बनाने की साजिश रोज बनाई जा रही है। काशी, मथुरा, कुतुब मीनार, ताजमहल, चार मीनार, सभी मुगलों की विरासत को, मुगलों की तारीख को मस्ख करने की कोशिश जारी है। किस कदर जहर फैलाया जा रहा है माशरे में। कुतुब मीनार की कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद को हिंदू और जैन मंदिर को गिराकर तामीर करने की पिटीशन दाखिल की गई है। कुतुब मीनार के करीब खंभों पर देवी देवताओं की तस्वीरें होने का दावा भी इस पिटीशन में किया गया है। लिहाजा पूजा पाठ की इजाजत भी तलब की गई है, जिस पर अदालत ने अगली सुनवाई 6 मार्च को रखी है। इसी तरह ताजमहल पर भी अर्जी दाखिल की गई। अब इसे क्या कहा जाए, पूरा समाज खामोश है। क्यों इस तरह की जहर आलूदा बातें या मामलों को उछाल कर सियासी मुफाद या नफरत का माहौल बनाने वालों पर आखिर कार्रवाई क्यों नहीं की जाती? क्यों हुकूमत इन्हें बढ़ावा दे रही है? अगर कोई अकलियती समाज का किसी और धर्म पर टिप्पणी करता तो मीडिया से लेकर सभी हो अल्लाह मचाते, गिरफ्तारी अमल में आ जाती, पर यहाँ सब खामोश है। संघी विचारधारा के पीछे यहूदी साजिश भी है। यहूदी साजिशों को अडानी अंबानी के जरिए अंजाम दिया जा रहा है। अडानी अंबानी तो तस्वीर है, इसके पीछे असल यहूदी साजिशें हैं। किसानों के बिल के पीछे भी यही साजिश है। आखिर क्यों बिल रद्द नहीं किए जा रहे? क्योंकि इसके पीछे के तार न्यू वर्ल्ड ऑर्डर से जुड़े हुए हैं, दज्जाली फितनों का दखल है। लिहाजा इन तमाम बातों पर गौर करते हुए देश के तमाम तबकात को आगाह करने की जरूरत है, वरना देश को बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।